प्रदेश सरकार के मुख्या के खिलाफ जमकर निशाना साधा बता दें के नेता प्रतिपक्ष अभई सिंग चौटाला रईवार देर शाम देविलाल सदन में गोहाना रैली का निमंत्रन देने पहुंचे थे इस दोरान उन्होंने जिले के इनेलो वा बस्पा कारेकरताओं को संबोधित करते हुए कहा कि इस बार गठ बंधन की सरकार बनेगी और सरकार बनते ही देविलाल द्वारा शुरू की गई बुढ़ापा सम्मान पेंशन जो 100 रुपए से शुरू हुई थी उससे 100 रुपए हर रोस किया जाएगा यानि गोहाना रैली में घोशना की जाएगी कि बुढ़ापा सम्मान पेंशन 3000 रुपए महिना दी जाएगी चौटाला ने दावा किया कि जिस प्रकार इनेलों के साथ लोग जुड़ रहे हैं और बसपा से गठ बंदन हुआ है तो गोहाना सम्मान रैल बदुषकर्म की घटनाओं तथा 8 सितंबर के सखल हरियाना बंद के बाद सीम को कुर्सी पर बने रहने का कोई अधिकार नहीं अभै सिंग चौटाला ने कहा कि प्रतेश में भाजपा नेता अपराधियों को संडक्षन दे रहे हैं और ऐसे में पुलिस भी किसी भी अपरा आज दबाने के ऐसे मामलों में कॉंग्रिस ने 2-2 लाख रुपए के चेक देकर पिडित की आवास दबाने की शुरुआत की थी और अब भाजपा इस शुरुआत को आगे बढ़ा रही है उन्होंने कहा कि इस मामलों में लापरवाही करने वाले अधिकारियों के खिलाब क दारवाई होनी चाहिए और दरिंदों को जेल में डालना चाहिए कॉंग्रेस के राज के अंदर है घरीब की बेटी के साथ जब इस तरह का अत्ताचार होता था ये कॉंग्रेसी जाकर के दो दो लाख रुपे के चेक देते थे आपको याद होगा गवाना में एक इस तरह का कान्ड हुआ था जिसमें सोनिया गांदी गई थिर उस परिवार को दो लाख रुपे का चेक देखा कि उसकी जबान बंद करने की कोशिश की गई था आज भी उनके प्रिवार की जबान को बंद करने के लिए दो लाख रुपे देने की कोशिश की गई ये और ज्यादा शर्मनाग बात है अभैसिंग चाटाला ने 200 यूनिट तक के बिजली बिलों की दर आधी करने को CM की जूटी घोशना करार दिया और कहा कि इससे किसी को कोई लाब नहीं होने वाला बलकि सरकार तो जहां कहीं 200 यूनिट से कम विजली काबिल आता है उसको रोक लेती है फिर दो महिने का तीन महिने का कठा करके वेज करके उससे लेड़े पैसे वसूलने का काम करती है वहीं कॉंग्रिस नेता करण दलाल द्वारा 23 सितंबर से सिर्सा से अपने हक की आवाज उठाने की शुरुआत करने के सवाल पर नेता प्रतिपक्ष अभय सिंग चौटाला ने कहा कि कोई किसी को कहीं जाने से नहीं रोकता उन्होंने कहा कि करण सिंग दलाल राजनेतिक तोर पर मरा हुआ नेता है जो अब उंगली कटा कर शहीद होना और राजनीती में जिंदा रहना चाहता है अब High Singh ने कहा कि हमने Congress के राज में ही उनके ब्रहष्ट नेताओं के खिलाफ चार साल बाद भी FIR के नाम पर डर आ रही है उन्होंने कहा कि बाजबा Congress के ब्रहष्ट नेताओं पर कारवाई की बजाय उन्हें बचा रही है लेकिन गठबंधन के सरकार बनने के बाद कॉंग्रेस के ब्रश्ट नेताओं के खिलाफ तुरंत कारवाई की जाएगी उन्हें सलाखों के पीछे भेजा जाएगा